And welcome everyone, आप सभी का हमारे एजुकेशनल प्लेटफॉर्म Competition Community पर एक बार फिर से स्वागत है। मैं धीरज यादव यहाँ पे आज आप लोगों के साथ में डिस्कस करने वाला हूँ कैलेंडर का पार्ट टू। इससे पहले की अगर हम बात करें तो इससे पहले हम लोगों ने पार्ट वन डिस्कस किया, जहाँ पे हम लोगों ने कैलेंडर से रिलेटेड कुछ बेसिक कॉन्सेप्ट्स को सीखा और साथ ही साथ बिना किसी कोड के सहायता से हम लोगों ने क्या किया, रिपीटिशन ऑफ मंथ के बारे में जाना और साथ ही साथ हम लोगों ने रिपीटिशन ऑफ ईयर के बारे में भी जाना। और आज अगर मैं बात करूं तो आज हम लोग यहाँ पे last day of any century के बारे में डिस्कस करेंगे और फिर हम लोग डिस्कस करेंगे किसी भी गिवन डेट पे डे कैसे निकाला जाता है। क्लियर, यानी कि गिवन डेट्स पे डे फाइंड करना भी हम लोग यहाँ पे सीखेंगे। तो चलिए इसी को हम लोग आगे बढ़ाते हैं और आज यहाँ पे हम लोग देखेंगे last day of any century. तो last day of any century की बात करूँ अगर मैं, तो जैसा कि अभी तक हम लोग एक ही थ्योरी का इस्तेमाल कर रहे हैं, हम लोग क्या कर रहे हैं, केवल और केवल रिमाइंडर की सहायता से क्या कर ले रहे हैं, जो भी आपके क्वेश्चन बनते हैं कैलेंडर पर उन सभी प्रश्नों का उत्तर हम केवल और केवल क्या करेंगे, रिमाइंडर के माध्यम से ही हम लोग यहाँ पे ज्ञात करने वाले हैं। फिर क्वेश्चन आपका कैसा भी हो, कोई भी हो। क्लियर। चलिए, तो सबसे पहले अगर मैं बात करूं, आज हम लोग यहाँ पे डिस्कस करेंगे सबसे पहले last day of any century. तो सेंचुरी की अगर मैं बात करूं तो सौ, दो सौ, तीन सौ और चार सौ। और पहले ही सेशन में मैंने आपको बताया था कि कैलेंडर क्या करता है, हर 400 सालों के बाद क्या कर जाएगा, रिपीट कर जाएगा। क्लियर, हर 400 सालों के बाद कैलेंडर क्या हो जाएगा आपका, रिपीट कर जाएगा। यानी कि एक लाख छियालीस हजार सत्तानवे दिनों के बाद कैलेंडर क्या कर जाता है आपका, रिपीट कर जाता है। क्लियर। चलिए, तो हम लोगों ने क्या किया था, अभी तक जितने भी हमारे पास क्वेश्चंस आए हम लोगों ने क्या किया, उन प्रश्नों में केवल और केवल जितने दिनों का हमारे पास डाटा था उसमें हम लोगों ने क्या कर लिया, ऑड डेज निकाल लिया। और ऑड डेज की सहायता से हम लोगों ने क्या किया, ऑड डेज को हम लोगों ने दो तरीके से इस्तेमाल किया। एक, जब हम उस पर्टिकुलर डे की बात करेंगे तो हम लोग क्या करेंगे, यानी कि वीक के साइकिल के इतने दिन आपके वीक की साइकिल को कंप्लीट नहीं कर पाए, जो आपका रिमाइंडर की वैल्यू होती है। और अगर हम बात करें जब हम उसके नेक्स्ट वाले डे या नेक्स्ट मंथ की बात करते हैं या नेक्स्ट ईयर की शुरुआत की बात करते हैं तो हम उतने क्या कर देते हैं, वहाँ पे ऐड कर देते हैं जो हमारे रिमाइंडर की वैल्यू आई थी। जैसे हम लोगों ने स्टार्टिंग में पढ़ा, आज से दस दिनों बाद कौन सा दिन होगा, तो दस दिन की बात अगर हम करें तो दस दिन का रिमाइंडर क्या हो जाएगा, तीन हो जाएगा। जब हम दस दिनों के बाद की बात करेंगे यानी कि हम ग्यारहवें दिन की बात करेंगे तो हम वैल्यू जो यानी कि जो भी हमको गिवन डे था उसमें हम लोग क्या कर देंगे, तीन ऐड कर देंगे। लेकिन जब हम बात करेंगे टेंथ डे की तो वहाँ पे हम क्या करेंगे, वीक के साइकिल के तीन ऐसे दिन थे जो वीक की साइकिल को कंप्लीट नहीं कर पाए, यानी कि वहाँ पे फिर हम उस पर्टिकुलर डे से तीन तक की गिनती करेंगे, तीन तक के वैल्यूज को ऐड करेंगे। क्लियर। तो यहाँ पे भी हम क्या करने वाले हैं, अगर आपने पहला सेशन नहीं देखा तो पहले आपको क्या करना है, पहला वाला सेशन देख लेना है, तो ये चीज़ें आपको आसानी से समझ में आएंगी। अब अगर मैं बात करूं हंड्रेड ईयर की, 200 ईयर की, 300 ईयर की और 400 ईयर की। यानी कि हम 100 सालों की बात करें तो कैलेंडर की शुरुआत से अगर हम 100 सालों का क्या निकाल ले, रिमाइंडर निकाल ले, तो हम बता सकते हैं कि सौवें वर्ष का अंतिम दिन कौन सा होगा। और ये रिमाइंडर हम निकालेंगे कैसे, इसके बारे में हम लोग यहाँ पे बात करेंगे। तो अगर मैं बात करूँ एक साल के, एक साल का रिमाइंडर जो मिलता है हमको क्या मिलता है, एक साल का रिमाइंडर मिलता है एक। दो सालों की बात करें तो दो सालों का रिमाइंडर मिलेगा हमें दो। तीन सालों की बात करें तो तीन सालों का रिमाइंडर मिलेगा तीन। लेकिन जब हम बात करते हैं चार सालों की, तो चूंकि आपका चौथा वर्ष क्या है, लीप ईयर है, तो लीप ईयर में रिमाइंडर कितना मिलता है, दो। तो समझिए, जैसे हमें निकालना है चार सालों का क्या रिमाइंडर, तो हमें पता है चार सालों में क्या होगा, तीन तो हो जाएंगे आपके। अगर हम इस चार साल को दो भागों में बांटें, यानी कि एक हम इसको बांटें ऑर्डिनरी ईयर और एक हम बांटें इसको किसमें, लीप ईयर में, तो इसमें ऑर्डिनरी ईयर कितने आ जाएंगे, तीन आ जाएंगे, और लीप ईयर कितना आ जाएगा, एक आ जाएगा। तो अगर आप ध्यान दीजिए तो ऑर्डिनरी ईयर्स में हमको रिमाइंडर कितना मिलता है, एक, यानी कि तीन वर्षों का रिमाइंडर कितना हो जाएगा, तीन। और लीप ईयर का रिमाइंडर कितना होगा, लीप ईयर का रिमाइंडर हो जाएगा दो। तो चाहे तो हम इसको किस प्रकार से लिखें, इस प्रकार से हम इसको दो भागों में बांट लें, फिर उसके बाद दोनों को ऐड करें तो वैल्यू मिल जाएगी हमें कितनी, पाँच। या फिर इसका दूसरा तरीका ये था कि हमें पता है चार वर्षों में चार तो मिलेगा हमको remainder as it is, plus हम क्या कर देंगे इसमें आने वाले लीप ईयर, तो लीप ईयर की वैल्यू कितनी आ गई, एक, यानी कि यहाँ से भी वैल्यू हमको मिल रही है पाँच। इसी प्रकार अगर हम बात करें सौ वर्षों की, इसी प्रकार अगर हम बात करें सौ वर्षों की, तो सौ वर्षों को हम क्या कर सकते हैं, दो भागों में बांट सकते हैं। एक हो जाएगा आपका इसमें आने वाले ऑर्डिनरी ईयर और इन सौ वर्षों में पड़ने वाले लीप ईयर। तो ऑर्डिनरी ईयर्स की बात करें तो सबसे पहले अगर मैं आपसे पूछूं कि सौ वर्षों में कितने लीप ईयर होंगे, तो आप में से बहुत सारे बच्चों का आंसर कितना आएगा, twenty five. But your for, for your kind information अगर मैं बात करूं तो सौ वर्षों में जो लीप ईयर होंगे वो केवल और केवल कितने होंगे, चौबीस। सौ वर्षों में लीप ईयर केवल और केवल कितने होंगे, चौबीस। और अगर हम बात करें ऑर्डिनरी ईयर्स की तो ऑर्डिनरी ईयर्स कितने हो जाएंगे, सेवेंटी सिक्स। हम लोग रीज़न भी जानेंगे, हम लोग लॉजिक भी जानेंगे इसके पीछे का कि सौवां वर्ष आपका लीप ईयर क्यों नहीं होता, दो सौवां क्यों नहीं होता, तीन सौवां वर्ष लीप ईयर क्यों नहीं होता, इसके पीछे का हम लोग लॉजिक भी जानेंगे। तो अगर मैं बात करूं यहाँ पे सेवेंटी सिक्स क्या आ गए, ऑर्डिनरी ईयर आ गए, और ट्वेंटी फोर क्या आ गए, लीप ईयर आ गए। तो ध्यान दीजिए सेवेंटी सिक्स तो ऑड डेज होंगे ही होंगे, प्लस इसमें हम क्या करेंगे फोर्टी एट करेंगे। क्यों? क्योंकि लीप ईयर में मिलते हैं हमको कितने, दो ऑड डेज। तो चाहे इसको हम फोर्टी एट करें या इसको हम इस प्रकार से भी लिख सकते थे ट्वेंटी फोर प्लस ट्वेंटी फोर, यानी कि ये तो पूरा का पूरा सौ बन गया, प्लस इसमें आने वाले हमने केवल और केवल क्या कर लिए, लीप ईयर्स को ऐड कर लिया तो हमें पूरा का पूरा रिमाइंडर मिल गया, जितने वर्षों का हमें रिमाइंडर निकालना था। हमें चाहिए था कब से कब तक का, हमें चाहिए था कैलेंडर की शुरुआत से लेके 100 वर्षों का रिमाइंडर। तो 100 वर्षों की अगर हम रिमाइंडर की बात करें तो ये वैल्यू कितनी आ जाएगी, 124। वैल्यू कितनी आ जाएगी, 124। और इसको जब हम 7 से डिवाइड करेंगे तो रिमाइंडर हमारे पास कितना बच जाएगा, 5। यानी कि 100 वर्षों में 5 क्या मिल रहे हैं हमको, ऑड डेज मिल रहे हैं। और ऑड डेज मिल रहे हैं यानी कि हम बात करें सौवें वर्ष के अंतिम दिन की, तो अगर हम सौवें वर्ष की अंतिम दिन की बात करेंगे तो कैलेंडर की जो शुरुआत है वो किससे हुई है, कैलेंडर की शुरुआत हुई है मंडे से। फिर हम बात करेंगे Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday और संडे। तो जब हमने कहा पाँच हमारे पास क्या मिल गए, ऑड डेज मिल गए, और हम उसी दिन की बात कर रहे हैं, it means कि वीक के साइकिल के पाँच ऐसे दिन होंगे जो साइकिल को कंप्लीट नहीं कर पाए होंगे। यानी कि शुरुआत हुई अगर मंडे से तो कंप्लीट साइकिल कहाँ पे होती है, तो कंप्लीट होती है संडे पे। यानी कि पाँच ऐसे दिन हैं जो साइकिल को कंप्लीट नहीं कर पाए, वो दिन कौन कौन से होंगे, तो मंडे, ट्यूसडे, वेंसडे, थर्सडे और फ्राइडे। यानी कि लास्ट डे अगर हम बात करें तो कौन सा हो जाएगा, तो वो हो जाएगा आपका फ्राइडे। यानी कि सौवें वर्ष का अंतिम दिन की हम बात करें तो वो दिन कौन सा हो जाएगा, वो दिन हो जाएगा फ्राइडे। रिमाइंडर की बात करें तो मिल गया पाँच, और दिन की बात करें तो कौन सा आ गया, फ्राइडे। क्लियर। अब इसी प्रकार जब हम 101 से 200 तक जाएंगे तो यहाँ पे भी हमें क्या मिलेंगे, 100 वर्ष मिलेंगे, जिनमें क्या होंगे, 76 आपके होंगे ऑर्डिनरी ईयर, 24 होंगे आपके लीप ईयर। रिमाइंडर की बात करें तो इसको हम कैसे लिख सकते हैं, इसको हम लिख सकते हैं 100 प्लस इनमें पड़ने वाले लीप ईयर, यानी कि यहाँ पे भी वैल्यू मिलेगी हमें कितनी, 124, और अगेन हमें रिमाइंडर कितना मिलेगा, 5। तो 5 यहाँ से मिल गया। अगर हम शुरू से 200 वर्षों का देखें तो कितना मिल गया हमें, 5 5 10, और 10 की वैल्यू हमें पता है कितनी हो जाएगी, क्यों, क्योंकि रिमाइंडर या ऑड डेज जो है यहाँ पे वो 6 से अधिक नहीं हो सकता। क्लियर, 6 से अधिक नहीं हो सकता, क्यों, क्योंकि सात सात तो अपने पास क्या है, दिन ही है, और जब 7 से डिवाइड करेंगे वैल्यू अगर 7 से बड़ी हुई तो ऑब्वियस सी बात है वो क्या हो जाएगी, 7 से डिवाइड हो जाएगी, और कुछ ना कुछ हमें रिमाइंडर मिलेगा और उसकी वैल्यू हमेशा क्या होगी, 6 या फिर 6 से कम होगी। क्लियर। अब यहाँ पे अगर हम बात करें तो यहाँ पे भी हमें कितना मिल जाएंगे ऑड डेज, तो यहाँ पे भी मिल जाएंगे हमें 5। और अगर हम 5 और 5 की बात करें तो दोनों की वैल्यू कितनी हो जाएगी, तो हमें वैल्यू मिल जाएगी यहाँ पे 10। यानी कि अगर हम बात करें 200 वर्षों का रिमाइंडर तो 124 प्लस 124 ये हो जाएगा आपका कितना, 248, और इसको 7 से भाग दोगे तो यहाँ पे आपका रिमाइंडर बच जाएगा 3। और दिन की बात करें तो दिन यहाँ पे क्या हो जाएगा, वेंसडे।
इन द सेम वे फिर इसमें क्या करोगे हम, यहाँ पे अगर हम 201 से 300वें वर्ष का क्या निकाल लेते हैं, रिमाइंडर निकाल लेते हैं, या शुरू से कैलेंडर की शुरुआत से 300 वर्षों का अगर हम क्या निकालते हैं, रिमाइंडर निकालते हैं, तो 300 तो हो जाएगा, प्लस क्या हो जाएगा इनमें पड़ने वाले लीप ईयर, और इनमें लीप ईयर कितने पड़ गए, तो 300 वर्षों में लीप ईयर पड़ गए आपके 72। 300 वर्षों में लीप ईयर आपके पड़ गए कितने, 72। चलिए अब अगर इस वैल्यू को हम क्या करें, इस वैल्यू को जो अगर हम 7 से भाग देंगे तो रिमाइंडर हमें कितना मिल जाएगा, 1 मिल जाएगा। यानी कि हम बात करें यहाँ पे तो लास्ट डे क्या हो जाएगा आपका, लास्ट डे हो जाएगा मंडे, और रिमाइंडर बात करें 300 वर्षों की तो कितना आ जाएगा, 1 आ जाएगा। या फिर इसको आप ऐसे देख सकते थे 5 5 10 5 15, तो जब 10 हुआ तो रिमाइंडर बच गया 3, जब 15 हुआ तो रिमाइंडर बच गया 1। इसी प्रकार हम बात करेंगे 400 वर्षों की। अगर हम बात करें यहाँ पे 400 वर्षों की, चलिए अगर हम बात करें 400 वर्षों की तो 400 वर्षों में अगर हम बात करें पहले ऑर्डिनरी ईयर्स की, तो 400 वर्षों में जो ऑर्डिनरी ईयर्स होंगे वो कितने होंगे, वो हो जाएंगे आपके 303, और प्लस 97 क्या हो जाएंगे आपके लीप ईयर हो जाएंगे। तो 303 क्या हो जाएंगे आपके ऑर्डिनरी ईयर हो जाएंगे, प्लस 97 क्या हो जाएंगे लीप ईयर हो जाएंगे। तो इसको हम किस प्रकार से लिख सकते थे, इसको हम 400 प्लस क्या लिख सकते थे, 97 लिख सकते थे। वैल्यू की बात करें तो 497 और इसको आप 7 से डिवाइड करोगे तो वैल्यू मिलेगी आपको रिमाइंडर के तौर पे 0, यानी कि यहाँ पे कुछ भी आपका शेष नहीं बच रहा है। अगर हम बात करें 400 वर्षों की शुरुआत हुई अगर किससे शुरुआत हुई यदि मंडे से, तो कोई भी दिन यहाँ पे ऐसा नहीं है जो वीक की साइकिल को कंप्लीट ना कर पाए। इट मीन्स खत्म कहाँ पे होगा, खत्म होगा संडे पे। और अगर हम बात करें यहाँ पे रिमाइंडर की, तो इस बार हमारा रिमाइंडर अगर 301 से 400 की बात करें तो इस बार रिमाइंडर कितना हो जाएगा, रिमाइंडर मिल जाएगा हमको 6, यानी कि 5 5 10 5 15 और 6 21। 6 क्यों मिलेगा, क्योंकि जो 400वां वर्ष है आपका वो क्या होता है, वो आपका लीप ईयर होता है। क्लियर, वो आपका क्या होता है, लीप ईयर होता है। यानी कि यहाँ पे अगर हम दिन की बात करें तो 0, यानी कि रिमाइंडर मिला 0, और दिन की बात करें तो क्या हो गया, संडे। इट मीन्स कि वीक का कोई भी ऐसा दिन नहीं था, हफ्ते का कोई भी ऐसा दिन नहीं था जो कि वीक की साइकिल को कंप्लीट ना कर पाए। क्लियर। चलिए अब जान लेते हैं सौवा, दो सौवा, तीन सौवा वर्ष आपका लीप ईयर नहीं कंसीडर किया जाता तो क्यों नहीं किया जाता, ठीक है, इसके बारे में हम लोग यहाँ पे चर्चा करेंगे।
तो मैंने कहा 400 वर्षों के बाद कैलेंडर क्या करेगा, रिपीट करेगा। यानी कि इसके बाद अगर मैं बात करूँ पाँच सौवें वर्ष की, इसके बाद अगर मैं बात करूँ पाँच सौवें वर्ष की, तो यहाँ का रिमाइंडर फिर से क्या मिल जाएगा अपने को, पाँच। और दिन की बात करें तो क्या मिल जाएगा, फ्राइडे। इसी प्रकार अगर मैं छः सौवें वर्ष की बात करूँ तो यहाँ पे रिमाइंडर कितना मिल जाएगा अपने को, तीन मिल जाएगा। और दिन यहाँ पे फिर से क्या आ जाएगा, वेंसडे आ जाएगा। सात सौवें वर्ष की बात करें तो रिमाइंडर यहाँ पे मिल जाएगा अपने को कितना, एक। और दिन की बात करें तो दिन क्या मिल जाएगा अपने को, मंडे। आठ सौवें वर्ष की बात करें तो फिर से यहाँ पे रिमाइंडर कितना मिल जाएगा, जीरो मिल जाएगा। और दिन क्या आ जाएगा, संडे। यानी कि ये साइकिल इसी प्रकार से क्या करेगी, रिपीट करेगी। अब बात कर लेते हैं कि सौवां वर्ष, दो सौवां वर्ष, तीन सौवां वर्ष, पाँच सौवां वर्ष, छः सौवां वर्ष, सात सौवां वर्ष, ये वर्ष आपके लीप ईयर कंसीडर क्यों नहीं किए जाते? जबकि अगर हम बात करें तो सौ क्या है, चार से डिविजिबल है, दो सौ भी आपका चार से डिविजिबल है। लेकिन जब हम बात करते हैं सेंचुरी की, तो सेंचुरी के केस में क्यों कहा जाता है कि जब तक नंबर आपका 400 से डिविजिबल ना हो उसको हम लीप ईयर कंसीडर नहीं करते हैं। ठीक है, क्यों नहीं करते हैं उसका भी हम लोग यहाँ पे रीजन जान लेते हैं, लॉजिक समझ लेते हैं क्या इसके पीछे का। जैसे कि अगर हम बात करें ईयर की, तो ईयर में डेज कितने होते हैं, तो आप कहोगे 365 डेज होते हैं। उसके बाद कुछ आवर्स भी होते हैं और उन आवर्स की अगर हम बात करें तो हम इसको क्या कर लेते हैं, छः घंटे कंसीडर कर लेते हैं, यानी कि तीन सौ पैंसठ दिन छः घंटे। और यही छः घंटे जब आपके चार वर्षों में जोड़ लेते हैं हम, तो छः गुणे चार करोगे तो चौबीस घंटे होगा। यानी कि क्या होता है, हर चौथा वर्ष आपका कितने दिन का हो जाता है, तीन सौ छाछठ दिन का हो जाता है। लेकिन अगर हम बात करें एक्चुअल टाइम की, तो एक्चुअल टाइम जो होता है आपका, जिसको बोलते हैं revolution time of earth around sun, ठीक है, तो ये हो जाएगा आपका तीन सौ पैंसठ दिन। उसके बाद अगर हम बात करें तो पाँच घंटे, फिर अगर हम बात करें तो ये हो गया फाइव आवर, फिर हम बात करें तो फोर्टी एट मिनट, फिर हम बात करें तो forty five point five one second. और कहीं कहीं पे ये वैल्यू आपको फाइव आवर फोर्टी एट मिनट और फोर्टी सिक्स सेकेंड भी लिखी हुई मिलेगी। यानी कि अगर हम बात करें जो एक्यूरेट टाइम है और जो हम मान लेते हैं एवरेज टाइम, उसके बीच में आप देखेंगे तो अप्रॉक्स कितने मिनट का गैप है, तो अप्रॉक्स आप देखेंगे तो 11 मिनट का गैप है। और इस 11 मिनट को अगर हम प्रत्येक वर्ष अगर 11 मिनट का गैप आ रहा है और इस 11 मिनट को अगर हम 400 से क्या कर दें, मल्टीप्लाई कर दें, यानी कि 400 वर्षों की अगर हम बात करें तो लगभग ये कितना बन जाएगा, ये बन जाएगा आपका चौवालीस सौ मिनट। और चौवालीस सौ मिनट को जब हम क्या करेंगे, घंटों में कन्वर्ट करेंगे तो अप्रॉक्स ये आ जाएगा आपका कितना, सेवेंटी थ्री आवर. और इस सेवेंटी थ्री आवर को अगर हम डेज में कन्वर्ट करेंगे तो लगभग कितना आ जाएगा, तीन दिन। यानी कि हम कैलेंडर में क्या कर रहे हैं, तीन अतिरिक्त दिन लेकर के चल रहे होते, यदि हम इसको क्या मान के चल रहे होते, तीन सौ पैंसठ दिन छः घंटे, और कैलेंडर हमारा आगे चल के क्या हो जाता, फेल हो जाता। यानी कि अगर हम अतिरिक्त दिन यहाँ पे जोड़ के चल रहे हैं तो ऑब्वियस सी बात है कैलेंडर क्या हो जाता आपका, फेल हो जाता। और इस तीन अतिरिक्त दिन को हमें क्या करना था, एडजस्ट करना था, जिसको हम कहाँ पे एडजस्ट करते हैं, तो सौवें वर्ष, दो सौवें वर्ष, तीन सौवें वर्ष में तीन दिन एडजस्ट हो गए। फिर बात करें तो पाँच सौवें वर्ष, छः सौवें वर्ष और सात सौवें वर्ष में क्या हो गए, तीन दिन एडजस्ट हो गए। तो इन तीन दिनों को एडजस्ट करना होता है, इसलिए हम सौवा वर्ष, दो सौवा और तीन सौवा वर्ष लीप ईयर कंसीडर नहीं करते, ये इसके पीछे का कारण। चलिए अब यदि मैं आपसे पूछूं, बताइए उन्नीस सौ वर्ष का रिमाइंडर क्या होगा। अगर मैं आपसे पूछूं उन्नीस सौवें वर्ष का या उन्नीस सौ सालों का रिमाइंडर क्या होगा या उन्नीस सौवें वर्ष का अंतिम दिन क्या होगा, तो हमें पता है उन्नीस सौवां वर्ष कब आएगा। तो यानी कि अगर हम बात करें सोलह सौ वर्ष में फिर सत्रह सौ आएगा यानी कि पाँच, फिर अट्ठारह सौ आएगा यानी कि तीन, और फिर उन्नीस सौ आएगा यानी कि एक। तो इस प्रकार से ये साइकिल चलती रहेगी। तो कोई भी आपसे सेंचुरी पूछी जाए, अगर वो 400 से डिविजिबल है तो उसके बाद अगर 100 साल हुए तो 5, फिर 200 साल हुए तो 3, फिर अगर 300 साल हो गए तो 1, और फिर अगर 400 साल यानी कि 400 से डिविजिबल है, it means फिर से वहाँ पे रिमाइंडर कितना मिल जाएगा, 0 मिल जाएगा। तो अब हम यहाँ पे बात करेंगे गिवन डेट्स पे डे निकालना कैसे हम लोगों को अप्रोच क्या करना है, यानी कि हम लोग यहाँ पे सीखेंगे गिवन डेट्स पे डे निकालना। लेकिन उससे पहले कुछ प्रश्नों की बात कर लेता हूँ मैं। प्रश्न आपसे इस प्रकार से पूछे जाते हैं, which of the following days can be the last day of any century. दिए गए दिनों में से कौन सा दिन आपका किसी भी शताब्दी वर्ष का अंतिम दिन होगा या हो सकता है। क्लियर? तो आप क्लियरली देख पा रहे हैं किसी भी शताब्दी वर्ष का अंतिम दिन कौन कौन सा हो सकता है, तो फ्राइडे हो सकता है, वेंसडे हो सकता है, मंडे हो सकता है और संडे हो सकता है। जबकि हम बात करें किसी भी शताब्दी का प्रथम दिन, किसी भी शताब्दी के अगर हम प्रथम दिन की बात करें तो फ्राइडे के जस्ट बाद आएगा सैटरडे, यानी कि इसकी शुरुआत 101 की अगर हम बात करें, 101वें वर्ष की 1 जनवरी को कौन सा दिन होगा, तो 101वें वर्ष की 1 जनवरी को Saturday. In the same way ये वेंसडे पे खत्म हो रहा है तो ये कहाँ से शुरू होगा, ये शुरू होगा आपका थर्सडे से। ये मंडे पे खत्म हो रहा है तो ये कहाँ से शुरू होगा, ये शुरू होगा आपका ट्यूसडे पे। और ये संडे पे खत्म हो रहा है, it means ये कहाँ से शुरू होगा, ये शुरू होगा आपका मंडे से। और इसकी शुरुआत की बात करें तो इसकी शुरुआत भी किससे हुई है, मंडे से हुई है। क्लियर?
तो अगर आपसे पूछ लेता है which of the following days can be the first day as well as last day of any century, दिए गए दिनों में से कौन सा दिन किसी भी शताब्दी का प्रथम दिन साथ ही साथ अंतिम दिन भी हो सकता है। तो यहाँ पे आप क्लियरली देख पा रहे हैं कि एक ही दिन ऐसा है मंडे, जो कि आपको first day of any century as well as आपको last day of any century दोनों में ही कॉमन देखने को मिल रहा है। तो इसका भी उत्तर आप आसानी से कर सकते हैं यदि आपसे पूछा जाए दिए गए दिनों में से कौन सा दिन प्रथम दिन साथ ही साथ शताब्दी का अंतिम दिन भी हो सकता है, तो वो दिन कौन सा होगा, तो वो दिन हो जाएगा आपका सोमवार। क्लियर। अगर मैं यहाँ पे आपसे पूछूं हंड्रेड ईयर का फर्स्ट डे कौन सा था, हंड्रेड ईयर का फर्स्ट डे कौन सा था, तो लास्ट डे हमें क्या मिल रहा है, फ्राइडे मिल रहा है। लास्ट डे हमें क्या मिल रहा है, फ्राइडे मिल रहा है। और हमें पता है कि हंड्रेड ईयर क्या है, एक ऑर्डिनरी ईयर है। और मैंने आपको बताया है कि ऑर्डिनरी ईयर का फर्स्ट डे और लास्ट डे क्या होता है, सेम होता है। अगर आपको सौवें वर्ष का प्रथम दिन बताना है तो सौवें वर्ष का प्रथम दिन भी क्या हो जाएगा, फ्राइडे हो जाएगा। क्लियर। दो सौवें वर्ष का प्रथम दिन बताना है तो दो सौवें वर्ष का प्रथम दिन भी क्या हो जाएगा, वेंसडे हो जाएगा। तीन सौवें वर्ष का प्रथम दिन बताना है तो क्या हो जाएगा, मंडे हो जाएगा। जबकि हम बात करें चार सौवें वर्ष के प्रथम दिन की तो वो क्या हो जाएगा, सैटरडे हो जाएगा। क्यों? क्योंकि ये आपका एक लीप ईयर है और लीप ईयर में जो दिन आपका एक जनवरी को होता है वही दिन कब मिलेगा आपको, तीस दिसंबर को। क्लियर। ये हो गई बात किससे, last day of any century से रिलेटेड। अब हम लोग यहाँ पे बात करेंगे गिवन डेट्स पे डे निकालना। तो यहाँ पे कुछ हम लोग दिन ले ले रहे हैं, रैंडमली ले ले रहे हैं दिन। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं आज की। तो आज की अगर मैं बात करूं 25 जनवरी 2022, क्लियर। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं यहाँ पे 25 जनवरी 2022 की। तो यदि मैं 25 जनवरी 2022 की बात करूं तो ध्यान दीजिए, सबसे पहले क्या करना है अपने को, सबसे पहले ईयर कितने कंप्लीट हुए, यानी कि सेंचुरी कितनी कंप्लीट हुई। तो सेंचुरी यहाँ पे कंप्लीट हो गई कितनी, 2000। फिर बात करें ईयर कितने कंप्लीट हुए, तो ईयर कंप्लीट हो गए आपके कितने, 21। फिर हम देखेंगे मंथ कितने कंप्लीट हुए और डे कितने कंप्लीट हुए। यानी कि अगर हम बात करें 2000 वर्षों के रिमाइंडर की, तो 2000 वर्षों का रिमाइंडर कितना हो गया, जीरो। फिर हम बात करें 21 वर्षों में मिलने वाले ऑड डेज, तो हमने कहा था जितने वर्ष होते हैं उनको लिख लेते हैं और इन वर्षों में पड़ने वाले लीप ईयर्स को लिख लेते हैं। तो इन वर्षों में पड़ने वाले लीप ईयर कितने हो जाएंगे, तो वो हो जाएंगे 5। अब हम आ जाएंगे किस पे, अब हम आ जाएंगे ईयर 2022 पे। 2022 में बताओ मंथ कोई कंप्लीट हुआ क्या, तो आप कहोगे बिल्कुल नहीं। दिनों की बात करें तो दिन कितने हो गए, तो दिन हो गए आपके कितने, 25। क्लियर? दिन हो गए आपके 25। अब इन सबको या तो आप जोड़ करके क्या करें, सात से डिवाइड कर लें, या आपका जो जो डिवाइड होता जा रहा है उसको आप अलग से हटाते चलें। जैसे कि 21 सात से डिविजिबल है, इसको हमने हटा दिया। 21 सात से डिविजिबल है, इसको हमने काट दिया। 25 की बात करें तो 21 हट जाएगा तो बचेगा कितना आपका 4, और 5 और 4 कितना हो जाएगा 9। और 9 की अगर हम बात करें तो वैल्यू कितना बचेगा, वैल्यू बचेगा आपका 2, सॉरी वैल्यू बचेगा आपका 2, यानी कि 2 आपको क्या मिल जाएगा यहाँ पे एज अ रिमाइंडर। कितने दिनों की बात करें तो 2022 के 25 जनवरी, यानी कि अगर हम बात करें कैलेंडर की शुरुआत से तो दो ऐसे दिन हैं जो वीक की साइकिल को कंप्लीट नहीं कर पाएंगे। वो दिन कौन से होंगे तो सोमवार और मंगलवार, यानी कि दिन यहाँ पे आपको क्या मिल जाएगा, ट्यूसडे मिल जाएगा। ठीक है, चलिए अब टेंशन लेने की आवश्यकता बिल्कुल नहीं है। यहाँ पे हम लोग 4 से 5 क्या लिखेंगे, डेट्स लिखेंगे और उन पे क्या निकालेंगे, डे निकालेंगे कि कौन सा दिन है इन तारीखों को। जैसे हमने कहा उन्नीस सौ पंचानवे की 7 मार्च, क्लियर। फिर हमने कहा 1949 का 5 सितंबर, ठीक है। फिर हमने कहा 2013 का 7 अगस्त, क्लियर। चलिए तीन हमारे पास यहाँ पे डेट हैं, इन तीनों डेट का हम लोग क्या निकालेंगे, डे निकालेंगे। अप्रोच क्या है, तरीका क्या है, इसके बारे में भी हम लोग बात करेंगे। तो सबसे पहले हम बात करेंगे क्या, हम लोग यहाँ पे क्या करते हैं, कैलेंडर की शुरुआत से अब तक केवल और केवल कितने ऐसे दिन हैं जो वीक की साइकिल को कंप्लीट नहीं कर पाए, यानी कि हम लोग सीधा सीधा क्या निकाल लेते हैं, कैलेंडर की शुरुआत से अब तक का ऑड डेज निकाल लेते हैं और हम हमको यहाँ पे सीधे सीधे दिन मिल जाएगा। जैसे हम बात करें यहाँ पे उन्नीस सौ पंचानवे की, तो उन्नीस सौ पंचानवे में बताओ सेंचुरी कितनी कंप्लीट हुई, तो आप कहोगे 1900, यानी 1900 का रिमाइंडर कितना हो जाएगा, तो 1900 का रिमाइंडर हो जाएगा 1। फिर हम कहेंगे बताइए वर्ष कितने कंप्लीट हुए, तो आप कहेंगे वर्ष कंप्लीट हो गए कितने, 94। और 94 ईयर्स की अगर हम बात करें तो 94 ईयर्स में आपके लीप ईयर कितने पड़ेंगे, तो 80 सालों में पड़ेंगे 20 लीप ईयर। 80 के बाद आपको वैल्यू यहाँ पे मिल रही कितनी, 14, यानी कि 14 वर्षों में पड़ेंगे 3, यानी कि total number of leap years की बात करें तो कितने हो जाएंगे यहाँ पे 23। क्लियर। अब हम आ जाते हैं वर्ष उन्नीस सौ पंचानवे पे, तो उन्नीस सौ पंचानवे में बताओ महीने कौन कौन से कंप्लीट हो गए, तो जनवरी, जनवरी का रिमाइंडर कितना 3। फिर ईयर कैसा है, ऑर्डिनरी ईयर है, तो यहाँ पे फरवरी का रिमाइंडर कितना मिल जाएगा, 0 मिल जाएगा। फिर मार्च की बात करें तो मार्च क्या कंप्लीट हो गया है, नहीं, मार्च में केवल और केवल हम बात करें किसकी, सातवें दिन की।
इतना क्लियर? केवल और केवल आपको इतना सा काम कर लेना है, ठीक है। उसके बाद क्या करना है आपको, उसके बाद या तो सबको ऐड करके आप सेवन से डिवाइड कर दीजिए, या जो सेवन से डिविजिबल होता जाए उसको आप हटा दीजिए। डिवाइड करने के लिए भी देखो यहाँ पे स्मार्ट तरीका अपनाओगे। अब जैसे कि 94 है, आपको पता है कि 91 आता है सेवन, सेवन के टेबल में 13 टाइम्स में, 13 के टेबल में सेवन टाइम्स में, तो इस तरीके से आप 91 को हटा सकते थे। लेकिन अगर नहीं पता है तो पहले आप इसमें से 70 को हटा लीजिए। 70 तो क्या होगा, डिविजिबल होगा ही सेवन से। 70 हटाने के बाद बचा कितना, 24, और 24 में हमें पता है 21 जाता है तीन बार में, तो रिमाइंडर कितना बच जाएगा, तीन, ठीक है। 23 की बात करें तो 21 हट जाएगा तो रिमाइंडर कितना बच जाएगा, दो बच जाएगा। तो देखिए तीन तीन छः एक सात कैंसिल, सात भी क्या हो गया, कैंसिल हो गया, बचा क्या दो, यानी कि अगर हम दिन की बात करें तो दिन कौन सा आ जाएगा, ट्यूसडे आ जाएगा। दिन कौन सा आ जाएगा, ट्यूसडे। यहाँ पे अगर हम बात करें 1949 की, तो बताइए सेंचुरी कितनी कंप्लीट हुई, तो सेंचुरी हो गई कंप्लीट आपकी 1900, यानी कि 1900 का रिमाइंडर कितना, एक। ईयर कितने कंप्लीट हुए, तो आप कहोगे 48 ईयर्स कंप्लीट हुए, और 48 ईयर्स में लीप ईयर कितने आएंगे, तो आप कहोगे 12। क्लियर। अब हम आ जाते हैं ईयर 49 पे। 49 की जनवरी कंप्लीट हो गई है, 49 का फरवरी कंप्लीट हो गया है, 49 का मार्च कंप्लीट हो गया, 49 का अप्रैल, मई, जून, जुलाई, अगस्त और सितंबर की कितनी तारीख, 5 सितंबर। यानी कि जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल, मई, जून, जुलाई, अगस्त और सितंबर। यानी कि हमने क्या किया, कैलेंडर की शुरुआत से लेकर के उन्नीस सौ उनचास के 5 सितंबर तक का हमने क्या निकाल लिया, ऑड डे निकाल लिया या रिमाइंडर निकाल लिया। अब यहाँ पे क्या करना है, देखो आपको कैंसिल आउट करते जाना, तीन तीन छः एक सात क्या हो गया, कैंसिल हो गया। फिर यहाँ पे अगर हम बात करें 48 की, तो 42 डिविजिबल हो जाएगा, बचेगा कितना, 6। तो 6 तीन नौ तीन बारह और दो चौदह, कैंसिल, बारह और दो चौदह कितना हो गया, कैंसिल, पाँच और तीन बचा कितना, आठ, आठ का मतलब एक। और दिन की बात करें तो एक ऐसा दिन होगा जो वीक की साइकिल को कंप्लीट नहीं कर पाएगा, यानी कि आंसर क्या आ जाएगा, मंडे। क्लियर, आंसर क्या मिल जाएगा, मंडे। चलिए लास्ट वन बात कर लेते हैं वर्ष 2013 की। तो 2013 के लिए बताइए सेंचुरी कितनी कंप्लीट हुई, तो सेंचुरी कंप्लीट हो गई 2000, और 2000 के रिमाइंडर की बात करें तो 2000 का रिमाइंडर कितना हो जाएगा, जीरो। ईयर कितने कंप्लीट हुए, तो ईयर कंप्लीट हो गए 12, 12 वर्षों में आने वाले लीप ईयर, तो 12 वर्षों में 3 लीप ईयर आएंगे। फिर बात कर लेते हैं वर्ष 2013 की, तो वर्ष 2013 में जनवरी आ गई, फरवरी आ गई, मार्च आ गया, अप्रैल, मई, जून, जुलाई और अगस्त की 7 तारीख। क्लियर।
बारह और दो चौदह क्या हो गए, कैंसिल हो गए, फिर तीन तीन छः तीन नौ तीन बारह और दो चौदह कैंसिल हो गए, सात भी कैंसिल हो गया, बचा तीन, यानी कि दिन यहाँ पे आपको क्या मिल जाएगा, वेंसडे यानी कि बुधवार। अब सभी लोग क्या करेंगे, कमेंट बॉक्स में अपना अपना डेट ऑफ बर्थ पे डे निकाल करके मैसेज करेंगे कि कितने लोगों को यहाँ पे तरीका आ गया समझ में कि गिवन डेट्स पे डे कैसे निकालते हैं। यानी कि कुछ भी आपको रटने की आवश्यकता नहीं है, पहले लेक्चर में जो भी बातें हम लोगों ने सीखी उन्हीं बातों को यहाँ पे आपको इम्प्लीमेंट कर देना है और आपका जो भी गिवन डेट है वहाँ पे डे आप आसानी से निकाल सकते हैं। क्लियर? चलिए कुछ क्वेश्चंस की हम लोग यहाँ पे बात कर लेते हैं। जैसे एक प्रश्न आपको इस प्रकार से देखने को मिलेगा, if two days before day before yesterday was Monday, then what will then what will be the day two days after day after tomorrow. ठीक है, यानी कि हिंदी की अगर मैं बात करूं तो चलो हिंदी में भी लिख देता हूं। यदि बीते हुए परसों से दो दिन पहले क्या था, सोमवार, तो आने वाले परसों से दो दिन बाद कौन सा दिन होगा। क्लियर? देखिए इस प्रकार के प्रश्न को कैसे हमें हल करना होता है इसके बारे में हम लोग बात करेंगे। यानी कि if two days before day before yesterday was Monday then what will be the day two days after day after tomorrow. यदि बीते हुए परसों से दो दिन पहले क्या था, सोमवार था, तो आने वाले परसों से दो दिन बाद कौन सा दिन होगा। हालांकि इसको कर तो हम आसानी से सकते हैं सॉल्व, लेकिन देखो यहाँ पे तरीका समझिए कि अगर हम बात करें टुडे, ये हो गया आपका टुडे यानी कि आज, ये हो गया आपका यस्टरडे और ये हो गया आपका डे बिफोर यस्टरडे। यहाँ पे हो जाएगा आपका टुमारो और ये हो जाएगा डे आफ्टर टुमारो। क्लियर? यानी कि आप सीधे सीधे देख पा रहे हैं यहाँ पे पाँच दिनों की आपको क्या देखने को मिल रही है, साइकिल देखने को मिल रही है। और यदि मैं बात करूँ पाँच दिनों की साइकिल में आपको कितने अतिरिक्त दिन यहाँ पे जोड़े गए हैं, तो टू डेज बिफोर, एक तो बात की गई किसकी, टू डेज बिफोर की, यानी कि एक दिन और दो दिन, और उसके बाद टू डेज आफ्टर के लिए आपसे डाटा पूछा गया है। यानी कि यदि बीते हुए परसों से दो दिन पहले क्या था, सोमवार था, तो ये हो गया मंडे, और यहाँ पे आपको दो दिन बाद बताना है कौन सा दिन होगा। तो टोटल अगर हम देखें तो नौ दिनों की क्या हो रही है, साइकिल हो रही है, और नौ दिनों में जो हमारा रिमाइंडर बचेगा वो कितना बचेगा, दो बचेगा। यानी कि वीक के दो दिन ऐसे होंगे जो वीक की साइकिल को कंप्लीट नहीं कर पाएंगे। वो दिन कौन से होंगे, तो वो दिन हो जाएंगे मंडे और ट्यूसडे। इसको आप इस तरीके से वेरीफाई भी कर सकते हैं, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday, Monday और ट्यूसडे। तो जितने भी दिन आपको बोला जाए पहले या जितने भी दिन आपसे पूछा जाए बाद में, तो बस आपको याद रखना है कि ये वाली साइकिल कितने दिनों की होती है, पाँच दिनों की होती है। और अगर आपसे बोला जाएगा परसों से दो दिन पहले और कल के आने वाले कितने दिन बाद, तो यानी कि अगर हम बात करें यहाँ पे साइकिल कितने दिन की होगी, तीन दिन की होगी। जितने दिन पहले बोला और जितने दिन बाद की बात की जा रही है उसको केवल और केवल क्या कर लेना, आपको ऐड करके रिमाइंडर निकाल लेना है। और रिमाइंडर निकाल करके कैसे उत्तर देंगे आपके सामने यहाँ पे बिल्कुल दिया गया है। यानी कि नौ आ रहा है तो नौ में रिमाइंडर बचेगा दो, यानी कि वीक के दो दिन ऐसे होंगे जो वीक की साइकिल को कंप्लीट नहीं कर पाएंगे। क्लियर? चलिए इस प्रकार के प्रश्न की हम बात चर्चा करेंगे क्वेश्चन में। अब हम आ जाते हैं सीधे क्वेश्चन के ऊपर। देखिए आ गया, if the day two days after tomorrow be Thursday, what would have been two days before yesterday. यानी कि यहाँ पे अगर हम साइकिल की बात करें तो देखिए डे आफ्टर टुमारो बोल रहा है, यानी कि आने वाले यदि कल के दो दिन बाद गुरुवार हो, ठीक है, यानी कि डे आफ्टर टुमारो बोल रहा है। देखिए हिंदी और इंग्लिश में थोड़ा सा यहाँ पे मिसमैच है, करेक्शन कर देता हूँ, ठीक है। यहाँ पे बोला है यदि कल, और यहाँ पे बोला है टू डेज आफ्टर, अच्छा यहाँ पे भी टुमारो ही, ठीक है, डे आफ्टर टुमारो नहीं है। तो यानी कि यहाँ पे भी आपको बोला जा रहा है कल और बीते हुए कल, यानी कि अगर हम बात करें साइकिल की तो कितने दिनों की हुई साइकिल, तीन दिनों की, यानी कि टुडे हो गया, यहाँ पे हो गया आपका टुमारो और ये हो गया आपका यस्टरडे। तो बोला क्या जा रहा है, यदि कल के दो दिन बाद क्या है, गुरुवार है, तो दो दिन यहाँ पे आपको ले लेना है। तो पूछा आपसे कल से दो दिन पहले कौन सा दिन था, यानी कि टोटल नंबर ऑफ डेज की अगर हम साइकिल की बात करें तो हो गए कितने दिन, सात दिन हो गए, यानी कि वीक का एक भी दिन ऐसा नहीं होगा जो वीक की साइकिल को कंप्लीट ना कर पाए। It means कि यहाँ पे अगर आपको मिल रहा है क्या, थर्सडे, यहाँ थर्सडे पे वीक की साइकिल कंप्लीट हो रही है, it means definitely शुरुआत कहाँ से हुई होगी, शुरुआत हुई होगी फ्राइडे से, तभी आपका थर्सडे पे साइकिल क्या हो रहा है, कंप्लीट हो रहा है। अदरवाइज आप इसको इस प्रकार से भी बना के क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं। जैसे मैंने कहा अगर दिन की शुरुआत हो रही है किससे, मंडे से, तो वीक की साइकिल कंप्लीट कहाँ पे होगी, संडे पे होगी। शुरुआत हो रही सैटरडे से तो वीक की साइकिल कंप्लीट कहाँ पे होगी, फ्राइडे पे होगी। शुरुआत हो रही अगर ट्यूसडे से तो कंप्लीट कहाँ पे होगी, मंडे पे। तो यानी कि थर्सडे आ रहा है और रिमाइंडर मिल रहा है अपने को जीरो, it means की शुरुआत कहाँ से हुई थी, फ्राइडे से। उसके बाद हो जाएगा सैटरडे, फिर संडे, मंडे, ट्यूसडे, वेंसडे और ये आपको मिल गया क्या देखने को, थर्सडे। तो पूछा क्या है आपसे, तो कल से दो दिन पहले कौन सा दिन था, तो दो दिन पहले की बात करें तो क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा आपका फ्राइडे। क्लियर। चलिए बात कर लेते हैं अगले क्वेश्चन की। बोला है यदि आज गुरुवार है तो चौवालीस दिन बाद कौन सा दिन होगा, तो चौवालीस को हम क्या करेंगे, सेवन से डिवाइड करेंगे, वैल्यू कितनी मिलेगी अपने को रिमाइंडर की, तो रिमाइंडर की वैल्यू मिलेगी दो, यानी कि हम यहाँ पे बात करें किसकी, पैंतालीसवें दिन की, चौवालीस दिनों बाद। तो आज इसे चौवालीस दिन जोड़ेंगे, उसके बाद यानी कि हम बात करें पैंतालीसवें दिन की, तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, दो जोड़ देंगे, यानी कि गुरुवार की बात करें तो गुरुवार के बाद आएगा शुक्रवार, फिर आएगा आपका शनिवार, यानी कि आंसर क्या हो जाएगा, सैटरडे। क्लियर। नेक्स्ट वन मैं बात करूं, यदि पूछा गया यहाँ पे यदि मंगलवार महीने की चतुर्थी को पड़ता है तो चौबीस तारीख के तीन दिन बाद कौन सा दिन होगा, यानी कि अगर बात करें हम ट्यूसडे कब पड़ता है, ट्यूसडे पड़ता है आपका चार तारीख को। तो आपसे पूछा सत्ताईस तारीख को कौन सा दिन होगा, तो चार को अगर ट्यूसडे पड़ा तो अगला कब पड़ेगा, ग्यारह को, फिर कब पड़ेगा अट्ठारह को, फिर कब पड़ेगा पच्चीस को। और पूछा क्या है यहाँ पे आपसे, चौबीस तारीख के तीन दिन बाद, यानी कि पच्चीस, छब्बीस, सत्ताईस। तो यहाँ पे पच्चीस को अगर ट्यूसडे मिल रहा है तो छब्बीस को क्या मिलेगा, वेंसडे, और सत्ताईस को क्या मिलेगा, Thursday. चौबीस, if Tuesday falls on the fourth day of the month then which day will fall three days after. Three days after यानी कि बात कर रहा है किसकी, Three days after twenty four, twenty four, twenty five, twenty six, यानी कि बात कर रहा है किसकी, ट्वेंटी सेवन, सत्ताईस तारीख की। और सत्ताईस तारीख की बात करें तो चार को पड़ेगा ट्यूसडे, चार के बाद पड़ेगा ग्यारह को, ग्यारह सात अट्ठारह, अट्ठारह सात पच्चीस, पच्चीस को ट्यूसडे, छब्बीस को वेंसडे, सत्ताईस को थर्सडे। यहाँ पे आंसर जो होगा आपका वो क्या हो जाएगा, थर्सडे हो जाएगा, ठीक है, जो कि आपको किसी भी विकल्प में दिखाई नहीं दे रहा है, बाय मिस्टेक हो सकता है ये प्रीवियस वाले ही ऑप्शन आपके लगे रह गए हो, ठीक है। तो यहाँ पे आंसर जो आएगा वो आपका क्या आएगा, आंसर आएगा आपका थर्सडे, यानी कि सत्ताईस तारीख को कौन सा दिन होगा, गुरुवार होगा। चलिए, if the fifth day of the month is three days earlier than Tuesday, यानी कि अगर हम बात करें पाँच तारीख को किसी महीने का जो दिन है वो क्या है, मंगलवार से तीन दिन पहले का दिन है। तो मंगलवार से तीन दिन पहले के दिन की बात करें तो सोमवार, रविवार और शनिवार, यानी कि पाँच तारीख को क्या है, शनिवार है। तो यहाँ पे आपसे बोला जा रहा है what day will it be on fifteenth day of the month, यानी कि पंद्रह तारीख को कौन सा दिन होगा। तो पाँच को अगर सैटरडे है तो बारह को भी सैटरडे पड़ेगा, यानी कि तेरह को क्या पड़ेगा संडे, चौदह को क्या पड़ेगा मंडे, और पंद्रह को क्या पड़ेगा ट्यूसडे। ट्यूसडे की बात करें तो यहाँ पे आपको कोड दिया गया है, वन मीन्स दिया है मंडे, तो टू मीन्स क्या हो जाएगा ट्यूसडे। पाँच को सैटरडे, फिर बारह को सैटरडे, फिर तेरह को यानी कि संडे, चौदह को मंडे और पंद्रह को ट्यूसडे। और यहाँ पे आपको डेज के लिए क्या दिया हुआ है, नंबर दिया है कि वन को हम क्या, मंडे को क्या करते हैं, वन से डिनोट करते हैं, तो ट्यूसडे को कैसे डिनोट करेंगे, टू से एंड सो ऑन। तो यानी कि यहाँ पे दिन आ रहा है ट्यूसडे, तो आंसर क्या मार्क करेंगे हम, टू। क्लियर। चलिए बात कर लेते हैं अगले पूछे गए प्रश्न की, how many days will there be from twenty six Jan two thousand four to fifteenth May two thousand four. तो देखो छब्बीस जनवरी की बात कर रहे हैं, छब्बीस जनवरी से बात कर रहा है पंद्रह मई की। तो जनवरी में अगर हम दिनों की संख्या बात करें, इसके बाद कितने दिन बचे, तो जनवरी छब्बीस जनवरी के बाद कितने दिन बचे, तो छब्बीस जनवरी के बाद आपके दिन बचेंगे कितने, पाँच, ठीक है। फिर फेब की बात करें तो फेब में दिन कितने, ईयर है दो हज़ार चार यानी कि उनतीस। फिर बात करें मार्च की, मार्च में दिन कितने, इकतीस। फिर बात करें अप्रैल की, दिन कितने, तीस। और मई के फिर ले ले रहे हैं हम कितने दिन, पंद्रह दिन, यानी कि इसके पहले दिन कितने, चौदह, ठीक है। इसको और इसको अभी हम लोगों ने नहीं ऐड किया है, तो देखिए पाँच चार एक पाँच नौ पाँच चौदह, चौदह पाँच उन्नीस, हासिल लगेगा एक यानी कि दो, तीन दो पाँच, पाँच तीन आठ, आठ दो दस, एक सौ नौ। तो ये हो गए इनके बीच में पड़ने वाले दिन। प्लस हम बात करेंगे इन दो दिनों की, यानी कि हम बात करेंगे छब्बीस जनवरी की और हम बात करेंगे पंद्रह मई की, यानी कि दो और जोड़ देंगे तो टोटल कितना आ जाएगा, ट्रिपल वन, यानी कि एक सौ ग्यारह। दिए गए तारीख से अगर हम बात करें पूछी गई तारीख तक तो कितने दिन हो जाएंगे, एक सौ ग्यारह।
चलिए बात कर लेते हैं अगले क्वेश्चन की। अगले क्वेश्चन में बोला जा रहा है if second December 2000 was Sunday what day was second January 2001। तो इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के दो तरीके हैं। एक तो क्या है तरीका कि आप पहले तो निकाल लीजिए 2 दिसंबर 2000 को कौन सा दिन था, फिर उसके बाद आप एक्चुअल डेट निकाल लीजिए 2 जनवरी 2001 की। क्लियर, एक तरीका। चलिए ये थोड़ा सा लेंदी मेथड हो जाएगा, लेकिन हम बात करें तो ये एक यूनिवर्सल तरीका है जिसको आप कहीं पे भी एप्लीकेबल करके किसी भी क्वेश्चन का आंसर निकाल सकते हैं जब आपको इस प्रकार से दो अलग अलग डेट से रिलेटेड क्वेश्चंस देखने को मिलेंगे तो। तो इस तरीके को पहले हम लोग यहाँ पे समझ लेते हैं, इस तरीके को हम लोग पहले यहाँ पे जान लेते हैं कि एक्चुअल में हमें यहाँ पे करना क्या होगा। तो अगर मैं आपसे कहूँ 2 दिसंबर 2000 को कौन सा दिन था, तो पहले आप ये निकाल लेंगे। तो 2000 का अगर हम बात करें तो ईयर कितने कंप्लीट हुए, सेंचुरी कितनी कंप्लीट हुई, सेंचुरी कंप्लीट हो गई 1900, 1900 का रिमाइंडर 1। ईयर कितने कंप्लीट हो गए 1900 के बाद, तो 99, और 99 में पढ़ने वाले लीप ईयर्स की बात करें तो कितने हो गए 24। फिर हम आ जाएंगे ईयर 2000 पे, तो 2000 में जनवरी कंप्लीट हो गई है, फेब, मार्च, अप्रैल, मई, जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर और दिसंबर की 2 तारीख। क्लियर। अब अगर हम बात करें यहाँ पे 91 हो जाएगा कैंसिल, 91 के बाद आपका 98 हो जाएगा कैंसिल, यानी कि बचेगा यहाँ पे कितना 1। 24 की बात करें तो 24 में 21 कट जाएगा, बचेगा कितना 3। अब देखिए 3 3 6 1 7 कैंसिल, 3 3 6 1 7 कैंसिल, 3 3 6 और 1 7 कैंसिल। फिर बात करें तो 3 और 4 7 कितना हो गया कैंसिल, बचा कितना आपका 6, बचा कितना आपका 6। It means कि अगर हम बात करें 2 दिसंबर 2000 को दिन कौन सा था, तो दिन आपका था क्या 6, यानी कि सैटरडे। जबकि आपको यहाँ पे दिया क्या गया है, दिया गया है संडे, यानी कि जो एक्चुअल डे है उसमें हमें क्या कर लेना है, एक जोड़ देना है, यानी कि अगला दिन हमें कंसीडर कर लेना है। तो इसी प्रकार जब हम बात करेंगे 2 जनवरी 2001 की, तो ईयर कितने कंप्लीट हो गए बताइए, तो आप कहेंगे कि सेंचुरी कंप्लीट हो गई कितने 2000, यानी 2000 का रिमाइंडर कितना 0। फिर हम सीधे सीधे आ जाएंगे कहाँ पे 2001 पे, तो 2001 की सीधे सीधे हम बात कर लेंगे किसकी, 2 जनवरी की। 2 जनवरी की अगर हम बात करें तो 2 जनवरी यानी कि यहाँ पे रिमाइंडर आपका बच रहा है कितना 2, यानी कि दिन की बात करें तो मंडे और ट्यूसडे, यानी कि दिन आ रहा है आपका यहाँ पे एक्चुअल डे क्या आ रहा है ट्यूसडे, लेकिन यहाँ एक्चुअल डे सैटरडे आया था तो हमने क्या कर लिया था संडे कर लिया था, और एक्चुअल डे इस बार मिल रहा है अपने को क्या ट्यूसडे, तो इसमें भी प्लस वन करेंगे यानी कि आंसर क्या हो जाएगा वेंसडे। ये एक यूनिवर्सल तरीका हो गया, यानी कि जितने दिन यहाँ पे कम मिलते उतने दिन हम कम कर देते, जितने दिन ज़्यादा मिले उतने दिन हम यहाँ पे ऐड कर दे रहे हैं। ये यूनिवर्सल तरीका हो गया आपका।
अब हम बात कर लेते हैं इसके शॉर्टकट तरीके की कि कैसे आप इसको बना सकते थे। तो अगर हम बात करें दो दिसंबर से लेकर के दो जनवरी तक हम क्या निकाल लेंगे, दिनों की संख्या निकाल लेंगे। इसको भी कंसीडर करना है और इसको भी कंसीडर करना है। तो दो दिसंबर की अगर हम बात करें तो दो दिसंबर को अगर हम कंसीडर करेंगे तो दो दिसंबर के बाद आपके दिन बचेंगे उनतीस, यानी कि दो दिसंबर को भी हम जोड़ लेंगे तो दिनों की संख्या हो गई कितनी, तीस। और जनवरी की बात करें तो जनवरी के हो गए दो दिन, यहाँ पे रिमाइंडर बचा दो और ये हो गया दो, यानी कि दो और दो कितने हो गए चार, यानी कि चार ऐसे दिन होंगे जो वीक की साइकिल को कंप्लीट नहीं कर पाएंगे। वीक की साइकिल शुरू कहाँ से हुई है, शुरू हुई है संडे से, तो Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday. Answer क्या मिल जाएगा आपको, वेंसडे। इसी क्वेश्चन को आप देखेंगे तो दिनों को ऐड करके भी मिलेगा, यानी कि मैंने यहाँ पे आपको दो तरीके से यूज करना सिखाया है और डेज। तो देखिए इसी क्वेश्चन को अगर आप इस प्रकार से करते, ये हो गया दो दिसंबर, इसके बाद दिन कितने बचे तो उनतीस और फिर दो, दो जनवरी, तो यहाँ पे रिमाइंडर लोगे तो एक, यहाँ पे लोगे तो दो। इस बार आपको क्या करना पड़ेगा, इस बार आपको मिल रहा है और डेज तीन, क्यों, क्योंकि हम दो दिसंबर को तो जोड़ ही नहीं रहे हैं। तो इस बार अगर तीन मिल रहा है तो आपको तीन क्या कर देना होगा, फिर ऐड करना होगा, यानी कि मंडे, ट्यूसडे, वेंसडे, तो आंसर आपको वेंसडे मिलेगा। इसको लेकर के अगर हम बात कर रहे हैं उस दिन से गिवन डे तक की बात करेंगे तो हम कैसे यूज करेंगे, वीक के वो दिन जो वीक की साइकिल को कंप्लीट नहीं कर पाए, तब हम लोग ये वाले कॉन्सेप्ट से क्वेश्चन को बनाएंगे। चलिए बात कर लेते हैं अगले पूछे गए प्रश्न की। तो बोला है यदि उनतीस जनवरी 2003 को क्या है, गुरुवार है, तो तीन मार्च 2003 को कौन सा दिन था। ठीक है, चलिए तो ये हो गया आपका क्या, उनतीस जनवरी, और बात किसकी कर रहा है, तीन मार्च। तो जनवरी की अगर हम बात करें तो जनवरी में रिमेनिंग डेज कितने, देखो दोनों तरीके से बता रहा हूं। कब उनतीस को अगर कंसीडर करोगे तो वीक के वो दिन जो वीक की साइकिल को कंप्लीट नहीं कर पाया, उनतीस के बाद कंसीडर करोगे तो उतना आपको जोड़ना होगा। तो उनतीस के बाद अगर हम बात करें दिन कितने बच गए, तो उनतीस के बाद जनवरी में दिन बच गए दो। फरवरी की बात करें तो ईयर दो हज़ार तीन यानी कि ऑर्डिनरी ईयर है तो फरवरी में हो गया जीरो। फिर बात करें तीन मार्च की तो यहाँ हो गया तीन, यानी कि इस बार मिला अपने को कितना, पाँच, और पाँच क्या करना होगा अपने को, ऐड करना होगा। तो दिन है गुरुवार, गुरुवार में पाँच ऐड करने से बेहतर है कि दो आप घटा लीजिए, आपको दिन मिल जाएगा ट्यूसडे। क्लियर। इसी को आप इस प्रकार से भी बना सकते थे, यदि हम बोले उनतीस जनवरी, फिर तीस जनवरी और इकतीस जनवरी, यानी कि यहाँ पे आप देख रहे हैं दिन कितने हो गए तीन, तो जनवरी में दिन मिल गए हमको कितने तीन, फरवरी में मिल गए हमको कितने अट्ठाईस, और मार्च के ले लिए हमने दिन तीन। अट्ठाईस आपका कैंसिल हो गया यानी कि जीरो, तो तीन और तीन कितना आ गया छः, यानी कि वीक के छः ऐसे दिन होंगे जो वीक की साइकिल को कंप्लीट नहीं कर पाएंगे। अगर बात करें वीक की साइकिल की शुरुआत थर्सडे से हुई है तो कंप्लीट होगी वेंसडे पे, यानी कि छः दिनों की अगर हम बात करें तो यहाँ पे ट्यूज Thursday, Friday, Saturday, Sunday, Monday और ट्यूसडे, तो भी आपका आंसर क्या आएगा, ट्यूसडे आएगा। तो दोनों ही तरीके मैंने आपको बताया, तो आपको कंफ्यूज नहीं होना है कब कौन से वाले तरीके को, पूरा रीजन के साथ मैं आपको बता रहा हूँ। जब गिवन डे से पूछे जाने वाले दिन तक की बात करेंगे तब आपको ये कॉन्सेप्ट फॉलो करना है, और जब आप किसी एक गिवन डे को छोड़ के उसके बाद वाली संख्या को काउंट करते हैं तो वहाँ पे आप क्या करेंगे, जो आपका रिमाइंडर आएगा उसको आप ऐड करेंगे। क्लियर? चलिए अगले क्वेश्चन की बात करें तो पूछा है what was the day of the week on second July 1984। Second July 1984। तो सबसे पहले हम बात करेंगे यहाँ पे सेंचुरी कितनी कंप्लीट हुई, तो सेंचुरी कंप्लीट हो गई 1900, 1900 का रिमाइंडर हो गया एक। ईयर कितने कंप्लीट हुए, तो ईयर कंप्लीट हो गए आपके 83, और 83 ईयर्स में आपके लीप ईयर कितने पड़ेंगे, तो लीप ईयर आपके पड़ेंगे 20। फिर हम आ जाते हैं ईयर एट, अ, 1984 पे, तो 1984 की बात करें तो जनवरी कंप्लीट हो गया है, फरवरी में आपका पड़ेगा एक और डे, क्यों, क्योंकि क्या है ईयर आपका लीप ईयर है। फिर बात करेंगे मार्च की, अप्रैल, मई, जून और जुलाई की 2 तारीख। अब अगर यहाँ पे मैं बात करूँ, सबसे पहले 70 निकल गया, 70 निकल गया तो बचा कितना आपके पास 13, और 13 के लिए रिमाइंडर कितना बच जाएगा 6, 20 के लिए रिमाइंडर कितना बच जाएगा 6, तो 6 और 1 7 कैंसिल, 6 और 1 7 कैंसिल, 3 3 6, 2 8, 2 10, 10 3 13, 13 2 15, 15 का मतलब क्या एक, यानी कि वीक का एक दिन होगा जो वीक की साइकिल को कंप्लीट नहीं कर पाएगा, और वो दिन कौन सा हो जाएगा, मंडे यानी कि सोमवार। क्लियर? चलिए बात कर लेते हैं अगले पूछे गए प्रश्न की। अगले प्रश्न की बात करें तो बोला है when will the 1990 calendar be repeated after 1990, यानी कि रिपीटिशन ऑफ ईयर से रिलेटेड क्वेश्चन है। और रिपीटिशन ऑफ ईयर की बात करें तो 1990 यानी कि इससे पहले अगर हम बात करें तो 1988 क्या था आपका लीप ईयर था, और यहाँ पे पूछा जा रहा है आपसे क्या, लीप ईयर प्लस टू। तो लीप ईयर प्लस टू की बात करें तो हमने देखा था लीप ईयर प्लस टू का जो कैलेंडर है वो 11 वर्षों बाद रिपीट करता है, यानी कि आंसर क्या हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। अब एक और बात यहाँ पे ध्यान देंगे, एक और क्वेश्चन का सभी लोग यहाँ पे आंसर करेंगे। यदि मैंने कहा मान लेते हैं एक बंदा है मिस्टर एक्स और एक बंदा है मिस्टर वाई, ठीक है, हमने कहा मिस्टर एक्स ने क्या किया 1904 को 29 फरवरी को अपना सिक्स्थ क्या किया, लीप ईयर बर्थडे सेलिब्रेट किया। और एक बंदा है मिस्टर वाई जिसने 2004 की 29 फरवरी को क्या किया, अपना sixth leap year birthday celebrate किया। आपको बताना है दोनों की डेट ऑफ बर्थ, आपको बताना है दोनों की डेट ऑफ बर्थ। तो पहले आप वीडियो को पॉज करेंगे और उसके बाद अपना अपना आंसर निकालेंगे, फिर यहाँ पे आप मैच कराएंगे हमारे साथ कि आपने क्या गलती करी है और यहाँ पे क्या मैं आपको बताना चाहता हूँ या क्या मैं आपको यहाँ पे सिखाना चाहता हूँ। तो सबसे पहले अगर हम बात करें इस वाले बंदे की, यानी कि मिस्टर हम वाई की बात करें, तो वाई ने अगर 2004 में अपना छठवां बर्थडे मनाया तो पांचवा बर्थडे इन्होंने मनाया होगा सन 2000 में। क्लियर। फिर अगर हम बात करें तो 1996 में इन्होंने मनाया होगा अपना चौथा बर्थडे। फिर हम बात करें तो उन्नीस सौ बानवे में मनाया होगा इन्होंने अपना तीसरा बर्थडे। फिर हम बात करें तो 1988 में मनाया होगा इन्होंने अपना दूसरा बर्थडे। और फिर बात करें तो चौरासी में मनाया होगा पहला बर्थडे। और अगर हम बात करें इनके डेट ऑफ बर्थ की तो यानी कि 1980 में क्या हुई होगी, इनकी पैदाइश हुई होगी, यानी कि डीओबी। क्लियर। यानी कि इनकी डेट ऑफ बर्थ क्या हो जाएगी, 1980। जबकि हम इसकी बात करेंगे तो 1900 की अगर हम बात करें तो 1900 में बंदे ने आप कहोगे पांचवा बर्थडे मनाया होगा तो 1900 में इसका बर्थडे आया ही नहीं होगा। क्यों? क्योंकि यहाँ पे 29 फरवरी आपकी आएगी ही नहीं। क्लियर। 29 फरवरी आएगी ही नहीं। फिर हम बात करें तो अट्ठारह सौ छियानवे, अट्ठारह सौ छियानवे में इन्होंने मनाया होगा अपना फिफ्थ बर्थडे। फिर बात करें अट्ठारह सौ बानवे में मनाया होगा फोर्थ बर्थडे। फिर 1888 की बात करें तो 1888 में थर्ड, चौरासी में सेकंड, 80 में फर्स्ट। और इनकी पैदाइश की अगर हम बात करें तो कितना हो जाएगा, 1876। पैदाइश की बात करें तो कितना हो जाएगा, 1876। क्लियर। तो बताने का मोटिव क्या था यहाँ पे, जब हम बात कर रहे हैं रिपीटिशन ऑफ ईयर की, तो जब हम बात करेंगे रिपीटिशन ऑफ ईयर की, मान लीजिए आपको यही दे दिया जाए 1896 का कैलेंडर कब रिपीट करेगा, ठीक है, 1896 कैलेंडर कब रिपीट करेगा, तो ये आपको देखने को मिल रहा है क्या, आपको देखने को मिल रहा है ये एक लीप ईयर। और हमें तो पता है कि लीप ईयर का कैलेंडर कब रिपीट करता है, आफ्टर 28 ईयर्स। ठीक है, हमें पता है लीप ईयर का कैलेंडर कब रिपीट करता है, आफ्टर 28 ईयर्स। लेकिन अगर मैं बात करूं उन अट्ठारह सौ छियानवे की, तो देखो छियानवे का आपको रिमाइंडर मिलेगा दो, सत्तानवे का रिमाइंडर मिलेगा एक, अट्ठानवे का रिमाइंडर मिलेगा एक, निन्यानवे का रिमाइंडर मिलेगा आपको एक। और उसके बाद अगर मैं बात करूं 1900 की, तो 1900 का भी रिमाइंडर मिलेगा एक। यानी कि ये कहीं ना कहीं आपको दो के बाद तीन बार एक मिलता है, फिर चौथी बार आपको दो मिलता है रिमाइंडर, लेकिन यहाँ पे ऐसा होता हुआ दिखाई नहीं दे रहा है। इट मीन्स जब कभी भी आपके रिपीटिशन ऑफ कैलेंडर की बात की जाएगी और बीच में आपको क्या देखने को मिलेगा, कोई एक ऐसा ईयर जो कि क्या है, सेंचुरी है, साथ ही साथ लीप ईयर नहीं है, तो वहां पे या तो कैलेंडर आपका 12 वर्षों के बाद रिपीट करेगा या तो 40 वर्षों के बाद रिपीट करेगा। कैसे चेक करना है, तो देखिए यहाँ पे आ गया आपका 1900, फिर 1901, 1902, 1903, 1904, फिर 1905, 1906, 1907, 1908। अब अगर हम बात करें, इसको चेक करेंगे तो देखिए 2 1 3 1 4 1 5 1 6 1 7, अगला साल कैसा मिला, ऑर्डिनरी ईयर। फिर बात करेंगे 1 1 2 और 2 4 5 6 7, अगला ईयर कैसा मिल गया, लीप ईयर। यानी कि यहाँ पे कैलेंडर आपको 12 वर्षों बाद रिपीट होता हुआ दिखाई दे रहा है। तरीका भी मैंने आपको बता रखा है। तो अगर 12 तक कैलकुलेशन के बाद अगर रिपीट नहीं हो रहा तो सीधे सीधे आपको क्या कर देना होगा, प्लस फोर्टी। सीधे सीधे आप प्लस फोर्टी कर दीजिएगा, 40 वर्षों बाद कैलेंडर डेफिनेटली क्या हो जाएगा आपका, रिपीट होता हुआ आपको दिखाई देगा। क्लियर? चलिए, if every second Saturday and all Sunday are holidays in a 30 days month. Clear? चलिए, तो बोल रहा है every Saturday and all Sunday क्या है, हॉलीडे है। एवरी सेकंड सैटरडे यानी कि हर दूसरा शनिवार क्या है और संडे क्या है, हॉलीडे है, 30 दिनों के महीने में, जिसकी शुरुआत किससे हो रही है पूछा है, then how many working days are there in that month. यदि इसकी शुरुआत किससे हो रही है, सैटरडे से हो रही है। तो ये बताओ एक तारीख को अगर क्या पड़ा, सैटरडे पड़ा, तो अगला सैटरडे कब पड़ेगा, 8 को पड़ेगा। फिर अगला सैटरडे कब पड़ेगा, 15 को पड़ेगा। फिर अगला सैटरडे कब पड़ेगा, 22 को पड़ेगा। और अगला सैटरडे कब पड़ेगा, 29 को पड़ेगा। क्लियर? अब देखो इसमें से कंसीडर कौन सा करना है, एक तो ये वाला कंसीडर करना है और एक ये वाला कंसीडर करना है। इन दो को कंसीडर करना है और प्लस 1 2 3 4 5, 5 क्या मिल जाएंगे अपने को, संडे मिल जाएंगे। 5 क्या मिल जाएंगे अपने को, संडे मिल जाएंगे, जो कि सभी क्या है, हॉलीडेज हैं। तो 5 संडे प्लस 2 सैटरडे यानी कि 7 दिन हमने निकाल दिए। अगर कितने दिनों के महीने थे, 30 दिन के, तो इसमें से हमने 7 निकाल दिए तो वर्किंग डेज कितने बच गए, 23। यानी कि यहाँ पे वर्किंग डेज हमसे पूछा है तो आंसर क्या हो जाएगा, 23। ठीक है, चलिए अगले क्वेश्चन की बात कर लेते हैं। अगले दिन मैं यहाँ पे प्रश्न की बात करूं तो बोला है if the second day of a month is Friday, यानी कि किसी महीने का दूसरा दिन क्या है, शुक्रवार है। Which of the following would be the last day of next month which has 31 day. ठीक है, यानी कि किसी महीने के अगर आपको दिया गया है सेकेंड डे यानी कि 2 तारीख, सेकेंड डे को यानी क्या है, शुक्रवार है, तो अगले महीने यानी कि जिसमें क्या है 31 दिन का महीना है, उसका आपको बताना है क्या, लास्ट डे। ठीक है, अब समझिए, अगर ये महीना है यानी कि इसको अगर हम मान लेते हैं क्या, एक दो ही कंडीशन हो सकती है। एक तो क्या हो सकता है कि 30 दिनों के महीने के बाद में क्या आ जाए, 31 दिनों का महीना आ जाए। दूसरी कंडीशन क्या हो सकती है, 31 दिनों के महीने के बाद में 31 दिनों का महीना आ जाए। और यहाँ पे हमारे पास पर्याप्त डाटा नहीं है कि हम क्या कर सकें, पूछे गए प्रश्न का उत्तर दे सकें, यानी कि दोनों ही कंडीशन में आपके आंसर क्या बनेंगे, अलग अलग बनेंगे। यानी कि अगर हम यहाँ पे इस, इस वाले केस को कंसीडर करते हैं तो देखिए दूसरा दिन और बचे हुए दिन कितने, 28, यानी कि टोटल डेज यहाँ पे कितने हो जाएंगे, 29, और फिर यहाँ पे 31 जोड़ लेंगे तो हो जाएगा कितना, 60। और 60 दिनों का अगर हम रिमाइंडर की बात करें तो आएगा 4, यानी कि 4 ऐसे दिन जो वीक की साइकिल को कंप्लीट नहीं कर पाएंगे, तो फ्राइडे के बाद क्या हो जाएगा, 3 जोड़ दो तो आ जाएगा मंडे। एक आंसर इसका हो सकता था मंडे। और इस वाले केस में अगर आप कंसीडर करोगे तो आंसर क्या मिलेगा आपको, ट्यूसडे। आंसर क्या मिलेगा, ट्यूसडे मिलेगा। यानी कि दो संभावित उत्तर हो सकते हैं, इसलिए हम यहाँ पे बता नहीं सकते, हमारे पास यहाँ पे प्रॉपर डेटा नहीं है, यानी कि हमारे पास आंकड़े पर्याप्त नहीं है कि हम इस प्रश्न का क्या कर सकें, उत्तर दे सकें। ये केस कहाँ बन सकता था आपका, जुलाई और अगस्त। और ये केस आप कोई भी 30 दिनों के महीने के बाद वाला 31 दिन का महीना ले सकते थे। क्लियर? तो ये तो हो गई बात किसकी, कैलेंडर की। और मुझे नहीं लगता कि इतना कुछ डिटेल में देखने के बाद कैलेंडर में किसी भी प्रकार के प्रश्न में आपको किसी भी प्रकार की कोई कठिनाई आने वाली है। बस आपको आवश्यकता है तो क्या कर लेने की, कुछ गिवन डेट्स पे डे निकाल लेने की, यानी कि कुछ आपको प्रैक्टिस कर लेना है क्वेश्चंस को। करना क्या है, आप अपना डेट ऑफ बर्थ निकालिए, अपने प्रियजनों का क्या करिए, आप डेट ऑफ बर्थ निकाल करके उसको आप चेक कर सकते हैं। क्लियर? और फिर साथ ही साथ यहाँ पे आपको प्रैक्टिस के लिए जो क्वेश्चंस दिए जा रहे हैं, यानी कि प्रैक्टिस के लिए आपको क्वेश्चंस की जो शीट प्रोवाइड कराई जा रही है, उसको भी आप लोग क्या करेंगे, उसको भी आप लोग प्रैक्टिस करेंगे, यानी कि उस क्वेश्चन को भी आप लोग क्या करेंगे, सॉल्व करेंगे, जिसका आंसर की भी आपको प्रोवाइड कराया जा रहा है। साथ ही साथ लास्ट सेशन में मैंने आप लोगों से डिस्कस किया था टेलीग्राम ग्रुप से रिलेटेड कुछ इन्फॉर्मेशन मैंने आप लोगों को बताई थी, तो जल्द ही आपको टेलीग्राम ग्रुप से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन भी प्रोवाइड करा दी जाएगी, जिससे आप हमारे साथ में क्या कर सकेंगे, ग्रुप के माध्यम से कम्युनिकेट कर सकेंगे। क्लियर? तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट क्लास में एक नए चैप्टर के साथ। Thank you.